ज़रूर ट्राई करिएगा, बिल्कुल नई और अलग है। तो इसके लिए हमें आधी कटोरी मटर लिए हरी, एक हरी मिर्च है, अदरक है, हरा धनिया है, इसको ना ग्राइंड कर लेना है। दरदरा सा इसको पीस लेना, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना। इस तरह से ये देख सकते हैं मैंने इसको, अब इसको निकाल लेंगे एक बोल में। तो यहाँ पे कुछ सब्जियाँ लेंगे जिसमें मैंने शिमला मिर्च ली है, टमाटर लिया है और एक हरी मिर्च है, एक छोटी साइज़ की प्याज ली है। प्याज को काट लिया है और सब्जियों को मैंने ना चॉप कर लिया था बारीक। तो यहाँ पे सब्जियाँ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब इसमें डालेंगे एक ग्रेट किया हुआ आलू। आलू को अच्छे से पानी से धुल के छान के ले लिया है। इसमें डालेंगे नमक, हरा धनिया, धनिया का पाउडर आधी छोटी चम्मच है, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला है और कुटी हुई लाल मिर्च है। मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब आधी कटोरी डालेंगे इसमें सूजी। तो इसको डालने के बाद इसको हमें मिला लेना है। इसमें पानी कुछ भी नहीं डालना है क्योंकि सब्जियों में ना पानी होता है। अब इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच, मैं डाल रही हूँ चावल का आटा। इससे जो नाश्ता है हमारा ना वो बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। अब इसे दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब यहाँ पे मैंने ताज़ा नारियल लिया है और अदरक के टुकड़े लिए हैं आधा इंच का, और दो हरी मिर्च है, लहसुन है और थोड़ा सा ना मैंने आधी आधी छोटी चम्मच लिया हुआ है इसमें चने की दाल, उड़द की दाल। इसको हल्का सा तवे पे गरम कर लिया था दाल को, ज़्यादा भूना नहीं, बस हल्का सा गरम किया है। धनिया डाल देंगे, धनिया की पत्ती और करी पत्ता डाल के ना इसमें थोड़ा सा नमक डाल के, थोड़ा पानी डाल के इसको हमें पीस लेना, बिल्कुल बारीक सा पीस लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारी नाश्ते के साथ की खाने वाली चटनी बनके तैयार हो गई। तो इसमें हम राई डालेंगे थोड़ा सा तेल में और लाल मिर्च सूखी डाल देंगे। इसमें हम तड़का लगाएंगे। ये हमारी फटाफट से चटनी बनके तैयार हो जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसे साइड में रख देते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं कि सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है। तो अब क्या करें, हाथों से ना इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि ये बाइंड नहीं हो रहा है तो इसमें थोड़ा सा सूजी डाल दीजिए या फिर चावल का आटा इसमें मिला लीजिए। अब ये बिल्कुल आसानी से ना बंधने लग जाएगी। ये देखिए पानी का इस्तेमाल मैंने बिल्कुल भी नहीं किया है क्योंकि सब्जियों में पानी होता है तो सूजी अच्छे से सोख लेगी। तो यहाँ पे मैंने टिक्की का शेप दे दिया, आप शेप अपने हिसाब से बना सकते हैं। अब इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम फ्लेम को जो है ना मीडियम रखेंगे ताकि जो आलू कच्चे हैं ना वो पक जाएंगे। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे इसे हमें फ्राई कर लेना है। इस तरह से उलटते पलटते जब एक साइड से पक जाए तो इसकी साइड को चेंज कर देंगे और पकने देंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं अच्छे से ये फ्राई हो जाता है। और ये जो नाश्ता है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। फटाफट से दस मिनट भी नहीं लगेगा, आपका नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। तो आप भी बनाइए, इसे एंजॉय कीजिए। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता है, बच्चे के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं इसको बना के, और चाय के साथ आप ले सकते हैं इसे बना के फटाफट से। सब्जियां इसमें अगर बच्चे नहीं खाते तो इसमें आप सब, सारी सब्जियां डाल के उसे खिला सकते हैं, बहुत ही मन से खाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी सा बना है, अंदर से बिल्कुल नरम है, बहुत ही टेस्टी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए।